Hello friend, welcome to your channel Gyan for exam. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे आधुनिक भारत का इतिहास में 1857 का विद्रोह, जो कि क्राउन बुक्स का ऑब्जेक्टिव कराया जा रहा है। ये आज पार्ट थर्ड वीडियो होगा। इससे पहले दो और वीडियो अपलोड किए गए हैं, उसे आप लोग ज़रूर देखेंगे। जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, जिससे आपको समय समय पे नोटिफिकेशन मिलता रहे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करेंगे। आपका एक शेयर ही हमारे मोटिवेशन का कारण बनता है। चलिए, ये पार्ट थर्ड होगा। इससे पहले जो दो वीडियो अपलोड किए गए जिसमें यूरोपियों का आगमन और बंगाल शासन और गवर्नर जनरल के बारे में किया गया है, उसे भी आप लोग ज़रूर देखेंगे। चलिए बात करेंगे, पहला प्रश्न है 1857 का विद्रोह हम लोग जानेंगे, जो चैप्टर नंबर सिक्स है। इससे पहले पांच चैप्टर ऑलरेडी अपलोड किया गया। आप लास्ट तक बने रहेंगे, आपको सभी प्रश्न का हल दिया जाएगा। पहला प्रश्न है, महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ स्थित है? लक्ष्मीबाई की समाधि स्थित है ग्वालियर शहर में, ऑप्शन नंबर डी। दूसरा, 1857 के निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से किसका वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था? रामचंद्र पांडुरंग नाम 1857 के क्रांतिकारी तात्या टोपे का था। तीसरा, 1857 ईस्वी की क्रांति में अंग्रेजों व जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित करने वाला था। अंग्रेज और जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित करने वाला शासक था आउवा के ठाकुर कुशल सिंह। चौथा, निम्न में से कौन सा एक क्षेत्र 1857 के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? 1857 के विद्रोह से प्रभावित झांसी, चित्तौड़, जगदीशपुर या लखनऊ, इनमें से प्रभावित नहीं होने वाला जो था चित्तौड़ था। पांचवा, 1857 के में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाने वाला शासक था लॉर्ड कैनिंग। छठा, रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में सामना करना पड़ा था किससे? रानी लक्ष्मीबाई 1857 की क्रांति में उसे सामना करनी पड़ी थी ह्यूरोज से, ऑप्शन नंबर ए।
सातवां, अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की थी? एनफील्ड राइफल शामिल किया गया था अठारह सौ सत्तावन के फरवरी महीने में, ऑप्शन नंबर डी। आठवां, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? अजमेर, जयपुर, नीमच या औबा। इनमें जो सही आंसर है option number B Jaipur. Jaipur अठारह सौ सत्तावन क्रांति का केंद्र नहीं था, शेष सभी केंद्र था। नौ नंबर, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से बिहार का कौन सा भाग प्रभावित रहा? दानापुर, पटना, आरा, मुजफ्फरपुर, मुंगेर। इनमें सही आंसर चुनना है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो अप्रभावित रहने वाला शहर था वो था मुंगेर, ऑप्शन नंबर बी। शेष दानापुर, पटना, आरा और मुजफ्फरपुर प्रभावित हुआ था। दसवां, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री लॉर्ड पामर्स्टन था। ग्यारह नंबर, आधुनिक इतिहासकार जिसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कही थी, ये कही गई थी doctor B R B D Savarkar द्वारा, ऑप्शन नंबर डी सी। बारह, अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? बरेली विद्रोह का नेता अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में खान बहादुर था। तेरह, भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तत्कालिक कारण था। भारत के स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तत्कालीन कारक मुख्य रूप से मानी जाती है अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह। चौदह, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों से संघर्ष किया? अंग्रेजों से संघर्ष करने वाले निम्न में से जो थे वो शहादत खां, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में शामिल थे। पंद्रह, सूची एक अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के नायक को सूची दो उनके कार्य क्षेत्र से सुमेलित करना है। इनमें अगर देखें बख्त खां, तो बख्त खां था दिल्ली से, मौलवी अहमदुल्ला ये था अवध से, कुंवर सिंह थे आरा से, नाना साहेब थे कानपुर से। यानी सही आंसर हो जाएंगे चार एक तीन दो, ऑप्शन नंबर सी।
सोलह, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का मुख्य कारण था असफल होने की वो किसी समान योजना और केंद्रीय संगठन की कमी। सत्रह, लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया था? अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व लखनऊ से हजरत महल द्वारा की गई थी। अठारह, मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े थे? मंगल पांडे मुख्य रूप से बैरकपुर से जुड़े थे। उन्नीस, अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम असफल हुआ क्योंकि? क्योंकि ये असफल होने का मुख्य कारण था भारतीय सिपाहियों में उद्देश्य की एकता की कमी थी। प्रायः सब भारतीय राजाओं में ब्रिटिश सरकार का साथ था और ब्रिटिश सिपाही कहीं इनसे अच्छे और सुसज्जित संगठित थे। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी। बीस, भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार था। भारतीय स्वतंत्रता का सरकारी इतिहासकार थे आर सी मजुमदार और S sorry S N Sen, option number D S N Sen. इक्कीस, साम्राज्ञी विक्टोरिया ने अठारह सौ सत्तावन के घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीज़ें दिए जाने का आश्वासन दिया था। निम्न आश्वासनों में से कौन सा ब्रिटिश शासन ने पूरा किया था? इसे पूरा किया था सिर्फ भारतीयों के सामाजिक एवं आर्थिक विश्वासों से कोई हस्तक्षेप नहीं होगा, ऑप्शन नंबर डी। बाईस, निम्न में से कौन इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का नेता था? इलाहाबाद से अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का नेता मौलवी लियाकत अली थे। तेईस, मंगल पांडे सिपाही था। मंगल पांडे कहाँ का सिपाही था? ये चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री का। चौबीस, निम्न में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन माने जाते हैं मौलवी अहमदुल्ला शाह। पच्चीस, अंग्रेज राजपूत राज्यों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में सफल रहे क्योंकि इसका प्रमुख कारण था स्थानीय शासकों ने क्रांतिकारियों का साथ नहीं दिया था।
छब्बीस, भारतीय शासन में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के कारणों पर लिखने वाला प्रथम भारतीय था। अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के कारण लिखने वाला प्रथम भारतीय सैयद अहमद खां थे। सत्ताईस, अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या कहाँ से थी? उस समय सर्वाधिक संख्या अवध राज्य से थी, ऑप्शन नंबर बी। अट्ठाईस, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने किसे साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था? साहब ए आलम बहादुर का खिताब अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में बहादुर शाह द्वारा बख्त खां को दी गई थी। उनतीस, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? मिर्जा गालिब। तीस, निम्नलिखित में से किन ब्रिटिश अधिकारियों ने लखनऊ में अपना जीवन खोया था? अपना जीवन लखनऊ में खोने वाले ब्रिटिश अधिकारी थे general Neill, major general Havelock और Henry Lawrence, option number C. इकतीस, तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न प्रथम न राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता संग्राम था, यह कथन संबंधित है किससे? यह कथन है आर सी मजुमदार से, ऑप्शन नंबर ए। बत्तीस, नाना साहेब का कमांडर इन चीफ कौन था? नाना साहेब का कमांडर इन चीफ हुआ करते थे तात्या टोपे। चौंतीस, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? इनमें जो सही कथन नहीं है वो इस विद्रोह का हर जगह शिक्षित अभिजन भारतीय राज्य द्वारा पूरे हृदय से समर्थन किया गया, ये गलत है। समर्थन नहीं मिलने के कारण ही यह असफल रहा। चौथी, सुप्रसिद्ध उर्दू शायर मिर्जा गालिब का मूल निवास था। मिर्जा गालिब मूल रूप से दिल्ली के रहने वाले थे। थर्टी फाइव, विचार कीजिए, कथन है अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम ब्रिटिश सरकार से स्वतंत्रता प्राप्त करने में असफल रहा और बहादुर शाह जफर के नेतृत्व को जनसहयोग नहीं मिला था और अधिकांश महत्वपूर्ण रियासतों के शासक उनका साथ देने में कतरा दिए। इनमें जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए और आर दोनों सही है और सही स्पष्टीकरण भी। छत्तीस, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी एक अवधारणा सही है? इनमें सही अवधारणा है इसने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की शासन प्रणाली को प्रणाली को मृतप्राय बना दिया।
सैंतीस, महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा अठारह सौ अंठावन का उद्देश्य क्या था? उनकी प्रमुख घोषणा थी भारतीय राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने के किसी भी विचार का परित्याग करना और भारतीय शासन को ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत रखना। एक और दो, सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। अड़तीस, निम्नलिखित वर्गों में किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया? खेतीहर मजदूर, साहूकार, कृषक और जमींदार। इनमें सही उत्तर दो और चार, साहूकार और जमींदार अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग नहीं लिए थे। उनचालीस, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ हुई? सर्वप्रथम इसे प्रारंभ किया गया था मेरठ में। चालीस, आज़ादी की पहली लड़ाई अठारह सौ सत्तावन में किसने भाग नहीं लिया? तात्या टोपे, लक्ष्मीबाई, बहादुर शाह जफर या भगत सिंह? इसमें शामिल नहीं थे भगत सिंह। इकतालीस, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी? सर जेम्स ऑट्रम एवं W Taylor, sir John Kay, sir John Lawrence या टी आर टी होन्स। इनमें जो सही आंसर है सर जेम्स ऑट्रम एवं डब्ल्यू टेलर। आगे है 42, महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा कब की थी? ये किया गया था 1 नवंबर अठारह सौ अंठावन ईस्वी को, ऑप्शन नंबर ए। 43, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसने उसके मित्र धोखा दिया तथा जिसे अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया था? 43 का सही answer option number D, Tatya Tope. 44, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना थी। कानपुर से में विद्रोह और नाना साहेब का नेतृत्व संभालना, बेगम हजरत महल द्वारा वैध अवध का नेतृत्व, सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना या झांसी की रानी का विद्रोह। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता से संबंधित पहली घटना थी सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना, ऑप्शन नंबर सी। पैंतालीस, कुंवर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के एक नए प्रमुख सेनानायक थे, वह निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? वीर कुंवर सिंह संबंधित थे बिहार से, बिहार के आरा जिले से। छियालीस नंबर, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से निम्नांकित में से कौन संबंध नहीं था?
Udham Singh, option number C. सैंतालीस, सूची एक को सूची दो में सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का उपयोग करते हुए सही उत्तर चुनें। यहाँ से 47 का झांसी रानी लक्ष्मीबाई से, लखनऊ बेगम हजरत महल, कानपुर अजीमुल्ला खां और फैजाबाद मौलवी अहमद शाह। सही answer option number A. 48 निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित है? पब्लिक सर्विस आयोग, पील आयोग, हंटर आयोग या साइमन कमीशन। 48 सही आंसर पील आयोग, ऑप्शन नंबर बी। 49 अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक था। कमल और रोटी, बाज, कम, कमल या दो तलवारें। इसके सही प्रतीक हैं कमल और रोटी। पचास अठारह निम्नलिखित में से कौन असम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता था? दीवान मनीराम दत्त, कंदर्पेश्वर सिंह, पुरंदर सिंह या पियाली बरुआ। इनमें जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए दीवान मनीराम दत्त। आगे है इक्यावन नंबर, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता में किस राजवंश ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की थी? सर्वाधिक सहायता अंग्रेजों को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में किया गया था ग्वालियर के सिंधिया द्वारा। बावन, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है और सूचियों के अंत में दिए गए कूट से सही उत्तर चुनना है। यहाँ से अगर देखें नाना साहेब, नाना साहेब संबंधित थे कानपुर से, नवाब हामिद अली खां दिल्ली से, मौलवी अहमद उल्लाह, मौलवी अहमद उल्लाह शामिल थे लखनऊ से और मनीराम दीवान असम से। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी। तिरपन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का इन प्रांतों से चयन किया। गोरखा, सिख एवं पंजाबी उत्तर प्रांत से सिपाहियों का चयन किया गया था, ऑप्शन नंबर सी। चौवन, अठारह सौ सत्तावन के संग्राम के निम्नलिखित केंद्रों में से सबसे पहले अंग्रेजों ने किसे पुनः अधिकृत किया? अंग्रेजों ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद सबसे पहले अधिकृत किया था दिल्ली को। पचपन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का बिहार में पंद्रह जुलाई अठारह सौ सत्तावन से बीस जनवरी अठारह सौ अंठावन तक केंद्र था।
जगदीशपुर। 15 जुलाई अठारह सौ सत्तावन से 20 जनवरी अठारह सौ सत्तावन तक बिहार के आरा जगदीशपुर था। छप्पन, भारत में शिक्षित मध्यम वर्ग थे। भारत में शिक्षित मध्यम वर्ग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से तटस्थता बनाए रखी थी। ऑप्शन नंबर सी। सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग थे। अट्ठावन, अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय बैरकपुर में कौन ब्रिटिश कमांडिंग ऑफिसर था? बैरकपुर में ब्रिटिश कमांडिंग ऑफिसर अठारह सौ अंठावन ईस्वी के समय हैरसे था। Option number C. 59, अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली है। महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली वाराणसी। साठ नंबर, जगदीशपुर के किस व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विप्लव में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था? बिहार से जगदीशपुर से अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारी कुंवर सिंह थे। Option number A. फ्रेंड्स, इस प्रकार से हमने जाना है इस वीडियो में कुल 60 प्रश्न अठारह सौ सत्तावन क्रांति से संबंधित, जो कि क्राउन बुक का ऑब्जेक्टिव प्रश्न है। पीडीएफ के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप ग्रुप ज्वाइन करेंगे, वहां आपको Daily PDF दिया जाएगा। ये वीडियो आपको सभी एग्जाम के लिए फ्रेंडली है। जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, जिससे आपको समय-समय पे मेरे द्वारा दिए गए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी के साथ जय हिंद, धन्यवाद।